दोस्तों, lampi virus जानवरों में पाई जाने वाली एक जानलेवा बीमारी है। ये बीमारी दुधारू पशुओं में पाई जा रही है और मुख्य रूप से गायों में देखने को मिल रही है। इससे संक्रमित होकर कई गायों की मौत हो चुकी है। Corona virus की तरह ही यह एक संक्रमित बीमारी है जो पशुओं में हो रही है। lampi virus संक्रमित पशु के संपर्क में आने से ही अन्य स्वस्थ पशु को भी यह बीमारी हो जाती है। विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन ने इसे अधिसूचित बीमारी घोषित की है। दोस्तों, इस बीमारी का कोई ठोस इलाज अभी तक नहीं आया है। इस बीमारी को गांठदार त्वचा रोग virus यानी कि LSDV नाम से भी जाना जाता है। इसका संक्रमण मुख्य रूप से मच्छरों, मक्खियों, ततैयों, जू आदि से फैल सकता है। यह virus सिर्फ पशुओं में ही फैलता है, इंसानों में संक्रमण होने का अभी इसका कोई खतरा नहीं बताया गया, लेकिन फिर भी आप सावधान रहें और जागरूकता जरूर रखें इस बारे में। दोस्तों, lampi virus से संक्रमित पशु की त्वचा पर चकत्ते जैसे गाढ़ बनना, तेज बुखार रहना, नाक व आँख से पानी आना, लार गिरना, पैरों की सूजन और लंगड़ापन आना, वजन कम होना, पशु का दूध कम देना, भूख न लगना आदि इसके लक्षण है। यदि पशु में आपको ऐसे कोई लक्षण दिखते हैं तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह करें और उनसे राय मशवरा जरूर लें। दोस्तों, इसमें पशुओं को बचाने के लिए आप भी कुछ उपाय कर सकते हैं, जैसे कि पशु जहां रहते हैं वहां पर नियमित साफ सफाई रखें, समय समय पर मच्छर मक्खी मारने वाले स्प्रे और कीटनाशक का उपयोग करें और पशुओं की रक्षा करें। और ऐसी ही जानकारियों से आप जुड़े रहने के लिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।